बाना में आज एक युवा का सो केन नदी के पुल के नीचे बरामद होने से इलाके में हरतम मच गया परजनों की सूचनपर मौके पर पहुंची पुलिस ने सो को कब्जे में लेकर जाँ शुरू कर दिये वहीं परजनों ने युवा की हत्या की आसंका जताई है आपको बता दे कि घटना सहर कोतवाली छेत्र के केन नदी का है जहां आज केन पुल के नीचे एक युवा का सो मिला है मरतक सहर कोतवाली छेत्र के ही कंचन पुर्वा मौले का रहने वाला है परजनों की माने तो जिस इस्तिती में युवक कसो पड़ा मिला है उस इस्तिती में तो यही है कि उसकी हत्या की गई है वही परजनों की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुची और सव को कब्जे में लेकर पोश्ट माडम के लिए भेज दिया है और पूरे मामले की जास शुरू कर दिये शिवम 22-23 वर्स का था महाशिक रूप से थोड़ा इस्तिती उसकी ठीक नहीं थी और यह शाम पो घर पे खेल रहा था वहां से रेलवे की पट्टी पर वह चलते हुए चला गया और उस दोरान गाड़ी आने के दोरान समोता वहां से कूद करके या गिर करके उसकी पत्थर पे केन नदी के भीतर वो पत्थर पे गिरा जिसकी वज़े से प्रतम दृष्टिया ये प्रतीत हो रहा है कि उसकी मृत्यू होई है और शेसम अगर कोई और कारण होता है उसके लिए हम बाकी जो पंचायत नामा बीम की कारवाई होती है वो सारी चीज़ें हम करवा रहे है परीजन हत्याका रौप लगा रहे है जिए जो भी चीज़े हैं उसकी हम जाज करवाएंगी प्रपर और पुलिस की कारवाई होगी जो भी हमारे यहां जो भी चीज़ें आएंगी हम पुलिस उसके पूरी कारवाई करेंगे कप्हाक रहने वाले हैं? तो क्या हुआ है उपर से गिरा है अब कैसे गिरा है जैसे आइसे सो रहा है पहले मीडिया वाले आए हमने उनको दर्शाया यही कहा तो क्या लगता है कि आत्म हत्या नहीं है हत्या है तो हम इसके लिए का है तो पुलिस वाले कहे नहीं है शुर्ट लगता है किसी जे में रच्च को के लिए Помार कथा एक संध्य시कर वर श्रात वर समसे था केह तो अध्या कपर जूदाना नषै की माघ्शे शंत्रॉब यह दिनीमाग मैं कि षिङुआ आपको क्या ना में चाचा हमने बता तो दिया है इन बार ठीक ठीक